नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज है चौदह मार्च और दिन के ग्यारह बज के तीस मिनट और लाइव मार्केट ओपन है। तो आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो है पेटीएम के बारे में। पेटीएम के बारे में बात करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए दोस्तों, वीडियो पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए पेटीएम के बारे में एवरी वन नोज के पेटीएम काम क्या करता है। तो पेटीएम के वर्किंग के साथ साथ हम समझेंगे पेटीएम का शेयर जब से लिस्टिंग हुआ उसके बाद से गिर क्यों रहा है। बीच में मैंने जब रिकवर हुआ था, जब मैंने आप लोगों को बोला था कि पेटीएम के शेयरों में से निकल जाइए, क्योंकि जब साढ़े नौ सौ के आसपास ट्रेड कर रहा था और आज जो ग्यारह दस परसेंट गिरावट है उसकी वजह भी बताएंगे थोड़ी देर में। तो प्लीज़ वीडियो को देखिए, वीडियो पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो मैं कंपनी की वेबसाइट और कंपनी की वेबसाइट पर देखते हैं क्या वर्किंग है, क्या समझते हैं। तो पेटीएम तो एक डिजिटल जो पेमेंट होता है उसका, यानी डिजिटल पेमेंट का सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है। तो देखिए पेटीएम जो सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है, तो अब कई सारे यूपीआई मार्केट में ऑलरेडी रनिंग पे आ रखे हैं, जैसे भारत पे हो गया, अमेजोन, काफ़ी चीज़ें अब आ चुकी है, यानी कि इसके कंपटीशन इसका मार्केट में अच्छा खासा उतर चुका है। क्योंकि पहले पेटीएम सिंगल था, ठीक है ना, डिजिटल पेमेंट के अंदर, बट अब बहुत सारी कंपनियां डिजिटल पेमेंट के अंदर है। तो बेसिकली कंपनी के काम तो बढ़ चुका है, और जो पहले ट्रांजैक्शन होती थी कंपनी यानी इंडिविजुअल पेटीएम में होती थी, अब तो डिफरेंट डिफरेंट ऐप्स लोग यूज़ करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट यूपीआई यूज़ करते हैं। तो जिस वजह से एक सेगमेंट तो ये है कमी की वजह, क्योंकि एक हाइप बनाई गई थी, तो हाइप के बाद क्या हुआ, इसमें फॉरेन investor के investment हुआ था, बड़े बड़े investor ने इसमें इन्वेस्ट किया था पेटीएम में। बट उस हाइप के बाद क्या हुआ, जैसे ही पेटीएम का आईपीओ लिस्ट हुआ, लिस्टिंग के दिन ही आपने देखा गिरावट देखने को मिली। गिरावट की वजह उन लोगों ने अपना पैसा निकाल लिया था, ठीक है। बाकी सॉल्यूशन कंपनी अच्छा देती है, कंपनी के अंदर वर्किंग भी काफ़ी अच्छा है। बट अब क्या है, जब पेमेंट जैसे कि अब पहले क्या होता था, एवरी पाँच में से तीन फ़ोन जो होते थे उन्हों के अंदर पाँच में से चार फ़ोनों में आपको पेटीएम मिलता था अगर डिजिटल पेमेंट किसी को करनी है। बट अब क्या होता है, तो पाँच में से दो या तीन पेटीएम मिलेगा, दो या तीन अदर्स में कन्वर्ट हो चुके हैं, ठीक है। अब ये चल रहा है। तो सबसे पहले चलते हैं आज के दिन इसका मार्केट कैप क्या, आज के दिन आज क्या किस लेवल पर ट्रेड करा, फिर इसका मार्केट कैप समझेंगे, फिर यहाँ से क्या न्यूज़ निकल के आई है वो समझेंगे, फिर उसके बाद पेटीएम के अंदर मूवमेंट कैसा बनेगा वो उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसका मार्केट कैप की। तो वन नाइन्टी सेवन कम्युनिकेशन लिमिटेड, तो कंपनी किस नाम से रजिस्टर्ड है, वैसे पेटीएम लिमिटेड है बेसिकली कंपनी जिसकी जो मेल कंपनी जो है वो कंपनी रजिस्टर्ड है nse bse पे वन नाइन्टी सेवन कम्युनिकेशन लिमिटेड। तो मार्केट कैप है इसका चार हजार चौवालीस हजार छः सौ तिरासी करोड़ रुपए का। stock आर ओ सी इसका चला माइनस में सत्रह पॉइंट आठ परसेंट का। बुक वैल्यू इसका है नाइन्टी सिक्स पॉइंट फाइव पैसे का। रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका माइनस में उन्नीस पॉइंट चार परसेंट का। डिविडेंड कंपनी ने थे, फेस वैल्यू इसका एक रुपये का है।
देखिए मोस्ट कंपनी के अंदर क्या ऑलमोस्ट कर्जा फ्री हो चुकी है कंपनी, ये तो पॉजिटिव साइन है। बट इसका देखिए गिरावट की वजह एक है जिसको क्वार्टर थ्री का रिजल्ट इन्होंने शो करा था अपना, तो क्वार्टर थ्री रिजल्ट के अंदर इनकी सेल भी कम हुई थी, साथ ही साथ इनके एक्सपेंस बढ़े थे, साथ ही साथ इनका देखेंगे नेट प्रॉफिट में बढ़त देखने को मिली ईयर ईयर क्वार्टर क्वार्टर बाई। और आप देखेंगे इस क्वार्टर जो इनका ईपीएस था अर्निंग पर शेयर वो भी माइनस में 12.03 था। तो इनका घाटा तो हुआ, हमारा अच्छा खासा घाटा देखने को मिला था ना क्वार्टर थ्री रिजल्ट के अंदर। अब इनके थोड़े से शेयर होल्डिंग पैटर्न समझते हैं, तो वो देखिए इनकी शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी आप देखेंगे एफ I S की होल्डिंग थी इस दिसंबर क्वार्टर के अंदर 9.36, डी I S की होल्डिंग थी 1.06 और पब्लिक की होल्डिंग देखेंगे सबसे ज़्यादा इसमें पब्लिक की होल्डिंग है 89.58। तो प्रमोटर की होल्डिंग है, कंपनी के पास खुद के शेयर नहीं है, ये भी एक बहुत बड़ा साइन है। प्रमोटर की होल्डिंग इसके अंदर नहीं है, बाकी एफ I और डी I S की होल्डिंग है, इस वजह से शेयर के अंदर ज़्यादा गिरावट देखने को मिल रही है। अब क्या देखने को मिलता है इसके अंदर देख समझते हैं आज के दिन का इसका। सबसे पहले अब चलते हैं, एक न्यूज़ निकल के आई थी, आप देखेंगे 12 तारीख की एक न्यूज़ निकल के आई थी 12 मार्च 2022 यानी सैटरडे के दिन। तो तेरह तारीख मार्केट बंद था उस दिन न्यूज़ आई थी। तो इन्होंने ना N S C B S E को अपडेट करा है कि क्या हुआ है कि इनका जो बैंक है पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड, तो इसके अंदर क्या रिजर्व बैंक ने आरबीआई ने इनको इन्होंने गाइडलाइन जो थी उसके अकॉर्डिंग ये लोग अकाउंट ओपनिंग नहीं कर रहे थे, उसके अकॉर्डिंग ये मेंटेन नहीं कर रहे थे। IT form IT support जितने भी आईटी सॉफ्टवेयर यूज़ होता है उनको भी साथ ही साथ ये ऑडिट नहीं कर रहा था। इनको ऑडिट के लिए वो दिया गया है, इन्होंने लेटर में अप्रूव करा है कि हमें आरबीआई के द्वारा गाइडलाइन का अप्रूव करा है। और आरबीआई ने अभी जो इनका 11 मार्च के बाद, ठीक है ना, जो नए कस्टमर है ऑन बोर्डिंग यानी नए कस्टमर जो इनको ऑन बोर्डिंग करने थे वो टेम्परेली बंद कर रखे हैं 11 मार्च के बाद से, ठीक है। ये न्यूज़ निकल के आई थी 11 मार्च को और आउटकम हमारे को कब मिला है, 12 मार्च को अपडेट पूरी मिली है। तो आरबीआई ने क्या बोला कि भैया आपने जो पुराना पेंडिंग पड़ा हुआ है, जो उनकी केवाईसी वाईसी जो पेंडिंग है उसको क्लियर करो, उसके बाद आप नया खोल सकते हो। बाकी अभी आपको लिए सस्पेंड किया जा रहा है, आपको टेम्परेली बंद कर रहा है, आप नए कस्टमर नहीं बना सकते। बट कंपनी कह रही है कि आरबीआई ने बस कस्टमर बनाने के लिए बंद किया है, बट आरबीआई ने ये नहीं बोला कि आपके बैंक बंद कर दिया गया है, आप पेमेंट का लेन देन नहीं कर सकते। अगर आपके पास इसका अकाउंट है पेटीएम बैंक का तो आप क्या कर सकते हैं, आप लेन देन कर सकते हैं पुराने कस्टमर के लिए सारी सर्विस वैसे की वैसे जो पहले चलती आ रही थी, ठीक है ना। यूपीआई पेमेंट कर सकते हैं, वॉलेट पेमेंट, ये सारी चीज़ पेमेंट आप लोग करते हैं फास्टैग की एंड अकाउंट, ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं। बस न्यूज़ का इम्पैक्ट है, न्यूज़ लोगों को समझ आने में अभी ये न्यूज़ अपडेट हुआ है, आप थोड़ा टाइम लगेगा। बाकी आरबीआई ने इनके नए जो ऑन बोर्ड कर रहे थे नए कस्टमर उनको बंद करा है और उनको होल्ड करा है, ठीक है। बस एक न्यूज़ ये है और कुछ नहीं है, बाकी सब चीज़ें इनकी अभी प्रॉपर चल रही है, ऐसा कुछ नहीं है। बस इस न्यूज़ के चलते हुए ये इसमें गिरावट देखने को मिली है। बस आरबीआई ने इनका जो नए कस्टमर बनाते थे बैंक के अंदर वो अभी तक सस्पेंड करे हैं, यानी टेम्परेली इनको रोका गया है और कोई वजह नहीं है। अब इसके अंदर देखते हैं आज के दिन इसका मार्केट कैप कैसा चल रहा है वो समझते हैं।
तो आज ये देखिए मोटा मोटा दस परसेंट गिर चुका था, ग्यारह परसेंट, और अभी रिकवर करा धीरे धीरे, आप देख सकते हैं अब ये नौ पॉइंट एट्टी सेवन परसेंट के ट्रेड पे काम कर रहा है। तो आज ये ओपन होता है छः सौ पचहत्तर रुपये पे, हाई मारा इसने सात सौ तीन रुपये, अभी इसने हाई मारा, अभी देख सकते हैं आप सात सौ पाँच रुपये का। इसको थोड़ा सा रिफ्रेश करेंगे तो इसका अपडेशन मिल जाएगी हमारे को। ये देखिए अब ये साढ़े आठ परसेंट गिरावट के साथ अभी ट्रेड कर रहा है अभी ये। तो आज ये ओपन होता है छः सौ पचहत्तर रुपये का, हाई मारा इसने अभी सात सौ आठ रुपये सत्तर पैसे का, लो मारा इसने छः सौ बहत्तर रुपये का। फिफ्टी टू हाई है इसका उन्नीस सौ पचपन रुपये का, सिक्सटी टू लो है इस, यानी आज sixty six, fifty two low मारा इसने, फिफ्टी टू वीक लो मारा इसने आज अपना छः सौ बहत्तर रुपये का। आज ये फिफ्टी टू लो के आसपास ट्रेड कर रहा है, यानी कि कंसर्ट जब से कंपनी का शेयर आया मार्केट में, जब से कंपनी के शेयर में गिरावट देखने को मिली। देखिए जब तक हाई मारा था लिस्टिंग के टाइम पे इसने उन्नीस सौ पचपन का, आप देख सकते हैं इतना गिर चुका है ये। पाँच दिन के अंदर ये मोटा मोटा अभी साढ़े छः परसेंट गिर चुका, वन मंथ के अंदर ये अट्ठारह परसेंट गिर चुका अभी तक। और सिक्स मंथ की बात करेंगे, सिक्स मंथ में चौवन परसेंट गिर चुका है, यानी लिस्टिंग से तो काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है। अगर लिस्टिंग के टाइम पे आपके शेयर होंगे, आप निकले नहीं होंगे उस गिरावट के, उस करेक्शन के टाइम पे, तो आप अभी फंसे होंगे अच्छे खासे। और अभी और भी फंसने वाले हैं, वो क्यों, अभी थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो अब देखिए मैंने इसका ना डेली चार्ट ओपन करा, तो चार्ट तो देखिए ये पूरे एक, इसको बोलते हैं कैची पैटर्न बोलते हैं, कैची की तरह चल रहा है चार्ट एकदम, ये डाउनफॉल की तरफ ट्रेड कर रहा है। पर आज क्या हो रहा है शेयर इस चार्ट के अंदर एक वॉल्यूम बार बन रहा है, पर शेयर ओवर सेल बहुत जोन में रिकवर तो करेगा, थोड़ा बहुत रिकवर करेगा, बट गिरावट देखने को मिलेगी। तो अभी क्या करना है, शेयर के अंदर जो चार्ट के अंदर मूवमेंट जो देखने को मिल रहा है, यहाँ पे अच्छी खासी वॉल्यूम तो बन रहा है, बाइंग तो अच्छी खासी हो रही है, बट आप लोग ट्रैप ना हो जाएं, ठीक है ना। मेरा मानना है अगर आपके पास अगर अच्छे खासे कमी देखने को मिल रही है आपको तो होल्ड कर सकता है, अच्छा सा मुनाफा आपको घाटा होता होल्ड करिए। बाकी आपको क्या करना है, अगर आपके पास छोटा मोटा घाटा हो रहा तो निकल जाइए, अभी इसमें सही समय नहीं सब बाय करने का। मुझे भी अब यहाँ से लगता है साढ़े पाँच सौ के लेवल इसमें जल्दी देखने को मिलेंगे, गिरावट दिखाएगा थोड़ी सी, यानी कि ओवर सेल बहुत जोन में जब भी कोई शेयर जाता है उसमें रिबाउंड देखने को मिलता है, बट अभी यहाँ पे कोई करेक्शन ही देखने को मिल रही ना, अपन को देख सकते हैं आप पूरा डाउनफॉल पूरा देखने को मिल रहा है शेयर के अंदर। अभी यहाँ से जैसे ही राउंडिंग पैटर्न नहीं बनाता, यानी करेक्शन होकर करेक्ट होता है, शेयर अप ट्रेंडिंग की तरफ जाता है, तो हमें इसमें फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करनी है अभी के लिए, तो इसे अवॉइड करना है, ठीक है। सेकेंडली अगर आपके पास है तो अच्छा खासा घाटा हो तो आप होल्ड करिए, बाकी छोटा मोटा घाटा तो निकल जाइए। अभी आपको बिल्कुल इसमें फ्रेश बाइंग नहीं करने, आप एकदम हाइपर वो मत हो जाने के, कि भैया आप उनको मिलना सस्ते वैल्यूएशन पे बाय कर लीजिए। इसमें गिरावट अभी और भी होना बाकी है, शायद आज ये दिन के लो पे क्लोज होके जाएगा ये, क्योंकि यहाँ से मूवमेंट अभी कोई रिकवरी के दिख नहीं रहे चार्ट पे, एक अलग ही पैटर्न बना है, कैची पैटर्न इसको बोलते हैं, नाइफ पैटर्न इसको बोलते हैं, तो वो नाइफ पैटर्न बना है तो अच्छी खासी गिरावट इसमें और देखने को मिलेगी आने वाले टाइम पे। तो मेरा मानना आप इसे अवॉइड करिए। पेटीएम में है छोटा मोटा घाटा तो निकल जाइए, बड़ा घाटा है तो होल्ड रख सकते हो, होल्ड रखिए, फ्रेश बाइंग आपको बिल्कुल नहीं करना है, इस शेयर को अवॉइड करना है। जैसा नाम वैसा इसका काम नहीं रहेगा, ठीक है ना। पेटीएम पेमेंट्स के जो यूपीआई पेमेंट्स होती थी उसके लिए अब मार्केट में और भी कंपटीशन आ रखा है, इस वजह से इनकी sale day by day decrease होती जा रही है। आपको क्या करना, अगर आपके पास है तो रख लीजिए, अदर अदरवाइज मेरा मानना है इसमें से अवॉइड करिए, हाल फिलहाल के लिए इसमें से निकल जाइए। मैं आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी से सहमत होंगे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.